आप सभी का FD क्लासेस में स्वागत है। आज हम 19 मार्च को जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट जरूर कर दिया करें। और हाँ, यदि आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आज का पहला प्रश्न देखिए। रायपुर नगर निगम ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला देश का कितने नंबर का नगर निगम है? तो इनका सही आंसर होगा रायपुर नगर निगम देश का तीसरे नंबर का नगर निगम है जिसने ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। याद रखेंगे देश का तीसरे नंबर का है, इसलिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलिए इम्पोर्टेंट फैक्ट देखिए। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद और मध्य प्रदेश के इंदौर नगर निगम के बाद ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला रायपुर नगर निगम देश का तीसरे नंबर का नगर निगम है। रायपुर नगर निगम भी अपना ग्रीन बॉन्ड जारी करने की तैयारी कर रही है, जिसमें प्रारंभिक तौर पर 200 करोड़ के बॉन्ड जारी करने का निर्णय लिया गया है। याद रखेंगे 200 करोड़ रुपए के बॉन्ड जारी करने का निर्णय लिया गया है। ग्रीन बॉन्ड ये ऐसे बॉन्ड होते हैं जिनका उपयोग सरकार ऐसी वित्तीय परियोजना में करती है जिसका पर्यावरण पर एक सकारात्मक असर पड़ता है। अगला प्रश्न देखिए। बैडमिंटन खिलाड़ी आकर्षी कश्यप को छत्तीसगढ़ सरकार ने कौन से पद देने की घोषणा की गई है? इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़ सरकार ने उप पुलिस अधीक्षक के पद पर आकर्षी कश्यप को देने का निर्णय लिया है। यह है आकर्षी कश्यप। याद रखेंगे कॉमनवेल्थ 2022 में इसने सिल्वर मेडल जीत हासिल की है। ध्यान देंगे आकर्षी कश्यप बैडमिंटन खिलाड़ी है और यह दुर्ग की रहने वाली है। कॉमनवेल्थ खेलों में देश के लिए रजत पदक जीतने वाली छत्तीसगढ़ की स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी आकर्षी कश्यप को छत्तीसगढ़ सरकार ने उप पुलिस अधीक्षक पद पर देने की घोषणा की है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। छत्तीसगढ़ में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत कुल कितने उचित मूल्य की दुकानें संचालित हैं? तो इनका सही आंसर होगा तेरह हजार पाँच सौ सात उचित मूल्य की दुकानें प्रदेश में संचालित हैं। याद रखेंगे छत्तीसगढ़ में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत नवंबर 2022 की स्थिति में, याद रखेंगे यह जानकारी नवंबर 2022 की स्थिति में है। शहरी क्षेत्रों में एक हज़ार छः सौ अठहत्तर एवं ग्रामीण क्षेत्र में ग्यारह हज़ार आठ सौ उनतीस व कुल मिलाकर तेरह हज़ार पाँच सौ सात उचित मूल्य की दुकानें संचालित हैं। वर्तमान में बहत्तर लाख इकहत्तर हज़ार राशन कार्ड प्रचलित हैं, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
भारतीय रिजर्व बैंक के किस गवर्नर को international economic research journal central banking ने 2023 के लिए governor of the year award से नवाजा गया है? सही आंसर होगा शक्तिकांत दास जी को 2023 के लिए गवर्नर ऑफ द ईयर के लिए नामित किया है। यह है शशिकांत दास जी, इसे आप इमेज में देख सकते हैं। चलिए ध्यान देंगे, इनमें से सभी पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शशिकांत दास को international economic research journal central banking ने 2023 के लिए governor of the year award से नवाजा गया है। कठिन समय में अपनी स्थिर लीडरशिप के लिए उन्हें यह अवार्ड मिला है। वही central bank of the year award Ukraine के नेशनल बैंक को दिया गया है, इसे भी याद रखेंगे। Central bank of the year award Ukraine के नेशनल बैंक को दिया गया है। अगला प्रश्न देखिए, राज्य के नगर निगम व नगर पालिका क्षेत्रों में किस महोत्सव के लिए अवकाश की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर होगा चंडीचंड महोत्सव के लिए अवकाश की घोषणा की गई है। चलिए याद रखेंगे, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल राजधानी रायपुर स्थित सदानी दरबार तीर्थ में आयोजित संत राजाराम साहेब जी के तिरसठवें वर्षीय महोत्सव में शामिल हुए। मुख्यमंत्री श्री भूपेश ने इस अवसर पर चंडीचंद्र महोत्सव पर राज्य के नगर निगम व नगर पालिका क्षेत्रों में अवकाश की घोषणा की है। सदानी दरबार में संत राजाराम साहिब के तिरसठवें वर्षीय महोत्सव में शामिल होने पाकिस्तान के सिंध प्रांत से आए लगभग 350 श्रद्धालुओं का छत्तीसगढ़ की धरती पर स्वागत किया गया। सदानी दरबार में संत राजाराम साहिब जी के तिरसठवें वर्षीय महोत्सव का आयोजन 14 से 17 मार्च 2023 के लिए किया गया है। यह डेट बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इस दिन छत्तीसगढ़ सरकार ने अवकाश की घोषणा की है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा पोषण पखवाड़ा का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा 20 मार्च से 3 अप्रैल तक प्रदेश में पोषण पखवाड़ा का आयोजन किया जाएगा। याद रखेंगे, महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा बच्चों एवं महिलाओं के पोषण एवं स्वास्थ्य देखभाल संबंधी जागरूकता एवं आदतों में सुधार लाने के लिए जागरूकता के उद्देश्य से 20 मार्च से 3 अप्रैल तक पोषण पखवाड़ा का आयोजन किया जा रहा है। पोषण पखवाड़ा के दौरान जागरूकता रथ द्वारा प्रमुख पंचायतों एवं हाट बाजारों में महिलाओं एवं बच्चों के पोषण, स्वास्थ्य देखभाल संबंधित उचित आदतों के विकास एवं सुधार के संबंध में वीडियो क्लिप का प्रदर्शन करते हुए लोगों को जागरूक किया जाएगा। गौरतलब है कि कुपोषण एवं एनीमिया के स्तर में उल्लेखनीय कमी लाने के उद्देश्य से।
वर्ष 2018 से पोषण अभियान संचालित किया जा रहा है। याद रखेंगे 2018 से प्रारंभ किया गया है पोषण अभियान। व्यक्तिगत एवं सामुदायिक स्तर पर स्वास्थ्य एवं पोषण संबंधित व्यवहार परिवर्तन पोषण अभियान का एक प्रमुख उद्देश्य है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए मार्च एवं अप्रैल माह में पोषण पखवाड़े का आयोजन किया जाता है। याद रखेंगे वर्ष 2023 को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इंटरनेशनल मिलेट वर्ष घोषित किया गया है। इसे ध्यान में रखते हुए इस साल पोषण पखवाड़े के दौरान मिलेट से मिलने वाले पौष्टिक लाभ के प्रति जागरूकता लाने के लिए कार्यक्रम में विशेष रूप से आयोजित किए जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में केंद्र सरकार ने पूर्व अग्निवीरों के लिए सी I S F में कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर होगा 10% की घोषणा की गई है। याद रखेंगे केंद्रीय गृह मंत्रालय ने 17 मार्च 2023 को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल में पूर्व अग्निवीरों के लिए 10% की आरक्षण की घोषणा की गई है। पूर्व अग्निवीरों को ऊपरी आयु सीमा में छूट मिलेगी और उन्हें शारीरिक दक्षता परीक्षा से भी छूट मिलेगी। अधिसूचना के अनुसार अग्निवीरों के लिए पहले बैच के उम्मीदवारों के लिए ऊपरी सीमा आयु में 5 वर्ष तक छूट दी जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में आयुष मंत्रालय और ग्रामीण विकास मंत्रालय ने कब कौशल विकास द्वारा ग्रामीण युवाओं को सशक्त बनाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इनका सही आंसर होगा 16 मार्च 2023 को एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। याद रखेंगे दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के तहत आयुष स्वास्थ्य प्रणाली के लिए ग्रामीण गरीब युवाओं और महिलाओं को प्रशिक्षण देने के लिए इस पर हस्ताक्षर किए गए थे। यह स्वरोजगार और कौशल विकास में महिलाओं के स्व सहायता समूहों को भी सशक्त करेगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, पिछले वीडियो में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि 12 वर्ष में एक बार आयोजित होने वाली मावली माता मेला कहाँ मनाया जा रहा है? तो उनका सही आंसर होगा छिंदगढ़ में 12 वर्ष में एक बार आयोजित होने वाली मावली माता मेला मनाया जा रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे क्योंकि 12 वर्ष में एक बार मनाया जाता है। अब आपके लिए आज का प्रश्न देखिए, प्रदेश सरकार द्वारा लड़कियों के साथ लड़कों को भी किस शैक्षणिक सत्र से साइकिल दिया जाएगा? तो इनका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।